दोस्तों, भारत में कई ऐसे मंदिर हैं जो किसी न किसी रहस्य को अपने में समाये हैं, जिनमें से एक है पुरी का जगन्नाथ मंदिर। कहते हैं कि इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु का रहस्य छुपा है। वैज्ञानिक भी इसके चमत्कार के आगे शीश झुकाते हैं। तो चलिए जानते हैं जगन्नाथ मंदिर से जुड़े पूरे दस रहस्य। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, हमारा वीडियो किसी धर्म जाति को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता। कहा जाता है कि द्वापर युग के बाद भगवान कृष्ण जगन्नाथ के रूप में पुरी में निवास करने लगे। इस मंदिर का इतिहास जितना पुराना है उतना ही अनोखा यहाँ का रहस्य। यहाँ ऐसी कई अद्भुत घटनाएं देखने को मिलती हैं जो अपने आप में खास हैं। साइंस भी यहाँ काम करना बंद कर देती है। पहला रहस्य, हवा के विपरीत लहराता ध्वज। जगन्नाथ मंदिर के ऊपर एक ध्वज है जो हमेशा हवा के विपरीत दिशा में लहराता है। ऐसा होने की वजह का आज तक कोई पता नहीं लगा पाया। ये अनोखी बात हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींचती है। इसके अलावा एक और हैरानी की बात है कि रोजाना शाम को मंदिर के ऊपर स्थापित ध्वज को ऊपर उल्टा चढ़कर बदला जाता है। जब ये ध्वज लहराता है तो हर किसी का ध्यान आकर्षित करता है। इस ध्वज पर भगवान शिव का चंद्र बना है। दूसरा रहस्य, गुंबद की परछाई नहीं बनती। इस मंदिर की भव्यता देखते ही बनती है, जो करीब चार लाख वर्ग फुट क्षेत्र में फैला है, जबकि इसकी ऊंचाई दो सौ चौदह फुट है। मंदिर इतना विशाल है कि इसके पास खड़े रहकर इसकी गुंबद देखना मुश्किल है। ताज्जुब की बात है कि गुंबद की परछाई दिन के किसी भी समय दिखाई ही नहीं देती। तीसरा रहस्य, सुदर्शन चक्र। पुरी में कई मंदिर हैं जहां हर मंदिर के शीर्ष पर सुदर्शन चक्र लगा है। देखने में यह चक्र आपको हमेशा अपने सामने की ओर दिखाई देगा। इसे नील चक्र भी कहते हैं। ये अष्ट धातु से बना है, जिसे काफी पवित्र और शुभ माना जाता है। चौथा रहस्य, हवा की दिशा। नॉर्मल दिनों में हवा समुद्र से जमीन की ओर चलती है, जबकि शाम को इसके विपरीत, लेकिन पुरी में उसका उल्टा है। यहाँ हवा जमीन से समुद्र की ओर बहती है। पांचवा रहस्य, गुंबद के ऊपर नहीं उड़ता कोई पक्षी। अक्सर आपने मंदिरों के गुंबद के आसपास पक्षियों को खूब उड़ते देखा होगा, लेकिन जगन्नाथ मंदिर की गुंबद के आसपास कोई भी पक्षी नहीं उड़ता। आज तक किसी ने पक्षियों को वहां उड़ते नहीं देखा। यहाँ तक कि किसी विमान को भी यहाँ नहीं उड़ाया जाता। कोई नहीं जानता आखिर इसके पीछे क्या सच है। छठा रहस्य, समुद्र की आवाज़। जैसे ही आप इस मंदिर में जाने के लिए सिंह द्वार से अपना पहला कदम रखेंगे, तब मंदिर के अंदर समुद्र की कोई आवाज़ सुनाई नहीं देगी, जबकि मंदिर के बाहर कदम रखते ही आपको समुद्र की आवाज़ सुनाई देने लगेगी। इस अद्भुत घटना को आप शाम के समय महसूस कर सकते हैं। सातवां रहस्य, रूप बदलती मूर्ति। पुरी में भगवान कृष्ण जगन्नाथ के रूप में विराजमान है।
साथ ही उनके साथ भाई बलराम और बहन सुभद्रा भी हैं। तीनों की मूर्तियां लकड़ी से बनी हैं, जिनका हर साल एक बार नवकलेवर होता है। वैसे तो ये मूर्तियां नए सिरे से बनाई जाती हैं, लेकिन उनका आकार और रूप पहले के समान ही रहता है। कहा जाता है कि उन मूर्तियों की पूजा नहीं होती, वो केवल दर्शन के लिए रखी गई हैं। आठवां रहस्य, सबसे बड़ा रसोई घर। जगन्नाथ मंदिर में करीब पाँच सौ रसोई और तीन सौ सहयोगी मिलकर प्रसाद तैयार करते हैं। लगभग बीस लाख भक्त यहाँ भोज करते हैं। कहा जाता है कि मंदिर का प्रसाद कभी कम नहीं पड़ता। एक अनोखी बात है कि प्रसाद बनाते समय सात बर्तन रखे जाते हैं, जिन्हें एक के ऊपर एक रखा जाता है। सारा भोज लकड़ी पर ही पकाया जाता है। हैरानी की बात यह है कि ऊपर के बर्तन में भोज जल्दी पकता है, जबकि नीचे वाले बर्तनों में बाद में। नौवां रहस्य, जैसा कि हर साल भगवान की मूर्ति बदली जाती है, लेकिन लकड़ी का लट्ठा नहीं बदलता। दिलचस्प बात है कि इसे आज तक पुजारियों ने भी नहीं देखा। कहते हैं कि जब मूर्ति बदली जाती है तो मंदिर के पुजारी आंखों पर पट्टी बांध लेते हैं और हाथ कपड़े से ढके जाते हैं। पुजारी ना तो इसे देख पाते हैं और ना ही इसे छू सकते हैं। पुजारी बताते हैं कि यह बहुत कोमल होता है, जो भी कोई इसे देख लेगा उसकी जान भी जा सकती है। इस डर से कोई भी उसे देखने की कोशिश नहीं करता। दसवां रहस्य, खजाने की गुम चाबी। खजाने की गुम चाबी का रहस्य। जगन्नाथ मंदिर की वार्षिक आय करीब पचास करोड़ है, जबकि मंदिर की संपत्ति ढाई सौ करोड़ के करीब है। लेकिन कहते हैं कि मंदिर का खजाना इससे भी कई गुना ज़्यादा है। स्थानीय लोगों की धारणा है कि जितनी मंदिर की ऊंचाई है उतना ही गहरा इसका खजाना है, जिसमें पैसे, रत्न और जवाहरात भरे हुए हैं। लेकिन अब इसके खजाने की चाबी गायब हो गई है। दोस्तों, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, यहाँ पर हम अपनी बात एक बार फिर से बताना चाहेंगे कि इस वीडियो में जितनी भी जानकारी हमने आपको दी सब इतिहासकारों और धर्म के पंडितों से मिली है। हमारे वीडियो का उद्देश्य किसी धर्म, जाति, संप्रदाय की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है।